हलो दोस्तों आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो आपके लिए बहुत ही फाइदेमंद है आज हम बात करेंगे आँखों की रोशनी के बारे में कैसे आप आँखों की रोशनी बढ़ा सकते हैं वो भी जस्ट कुछी दिनों में अगर आप चस्मा या फिर लेंस यूज़ करते हैं तो आपके लिए ये बहुत ही फाइदेमंद नुस्खा होगा इसके इस्तिमाल से आप कुछी ही दिनों में अपनी आँखों की रोशनी बढ़ा सकते हैं और आप पा सकते हैं बहुत ही तीज नजर जैसे गिद की नजर होती है दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगी की एक ऐसा नुस्खा जो आप बहुत ही आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं और इसके इस्तिमाल से आप अपने आँखों की रोशनी बहुत ही जल्द बढ़ा सकते हैं दोस्तो आपने काली मिर्च का तो नाम सुना ही होगा लेकिन मैं आपको बता दूं कि काली मिर्च हमारे आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है इसके यूज से आप अपने आखों की रोशनी बढ़ा सकते हैं और चस्मे और लेंस को ताटा बाई बाई भी कर सकते हैं इसके लिए हमें क्या करना है हमें काली मिर्च और बूरा शक्कर और गाय के देशी घी को मिला कर चुर्ण बना लेना है अब हमें रोजाना नास्ते से करीब आधा घंटा पहले एक चम्मच्चुन दूद के साथ लेना है इसके रेगुलर यूज से आप 15 दिन में ही असर देख सकते हैं आप अपनी आखों के रोशनी बढ़ते देख सकते हैं इसका इस्तमाल आप सर्दियों के दिनों में दो चम्मच्च भी कर सकते हैं यानि एक चम्मच्च सुबह और एक चम्मच्च शाम इसके निरंतर उपयोग से आप अपने आखों की रोशनी बहुत जल्द बढ़ा सकते हैं और चसमे और लेंसे सकोप बाई बाई बोल सकते हैं इसके साथ साथ आपको सिर्सासन करना बहुत ही फाइदे मंद होगा अगर आप रोजाना 10 मिनट के लिए भी सिर्सासन करते हैं और इस मिश्रन का यानि इस चुर्न का इस्तेमाल करते हैं तो आप बहुत जल्द आँखों की सारी समस्याओं से छुटकारा पाते हैं लेकिन दोस्तों याद रखे कि सिर्सासन करते हैं वक्त आपके दोनों आखे बंध होनी चाहिए इससे आपको फायदा होगा अन्यता अगर आप आँखे खोले रखेंगे तो इससे आपको नुकसान भी हो सकता है उमीद करती हों दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ जिससे आप अपनी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें तेंक यू